नमस्कार दोस्तों, agriculture exam guru में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे सब्जेक्ट Agri Informatics. टॉपिक हमारा रहेगा इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, जो कि हमारा bsc agriculture का ये है। यहाँ फर्स्ट सेमेस्टर डला है, लेकिन ये कहीं-कहीं, अ, फोर्थ सेमेस्टर में भी है Agri Informatics. चलिए शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन टू computer. Computer क्या है? कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो, अ, डेटा को, अ, कलेक्ट करता है, उसको प्रोसेस करता है तथा उसको उपयोगी बनाता है यूज़र के लिए, ताकि वो वर्तमान में या भविष्य में उसका यूज़ कर सके, और उसको भविष्य के लिए संग्रहित रखता है, उसको कलेक्ट करके रखता है, सेव करके रखता है, ताकि उसको ज़रूरत पड़ने पर वो उसका यूज़ कर सके। कंप्यूटर कंपोनेंट, किसी भी प्रकार के कंप्यूटर में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर ये दो चीज़ शामिल रहती हैं। बात करते हैं हम पहले हार्डवेयर की। हार्डवेयर क्या है? कंप्यूटर हार्डवेयर भौतिक तत्वों का संग्रह है जो एक कंप्यूटर सिस्टम का गठन करता है। आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर में कुछ ऐसे पार्ट्स होते हैं जिसके बिना कंप्यूटर अधूरा रहता है। वो पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं ये, अ, डायग्राम में है, जैसे माउस हुआ, कीबोर्ड हुआ, प्रिंटर हुआ, साउंड बॉक्स हुआ, स्कैनर हुआ, यूपीएस हुआ, सीपीयू हुआ, ये सब हार्डवेयर में आते हैं। इसके बिना कंप्यूटर हमारा अधूरा है। जब तक ये नहीं रहेंगे तब तक कंप्यूटर पूरा नहीं कहलाएगा। अब हम बात करते हैं इनपुट डिवाइस की। इनपुट डिवाइस क्या है? इनपुट डिवाइस किसी भी परिधीय, किसी भी परिधि कंप्यूटर हार्डवेयर उपकरण का एक टुकड़ा है जो कंप्यूटर या अन्य सूचना उपकरण जैसे सूचना प्रसंस्करण प्रणाली को डेटा और नियंत्रित संकेत प्रदान करते हैं। इनपुट डिवाइस हम अगर हम सरल भाषा में आपको बता दें तो कंप्यूटर को, अ, में होने वाले, अ, काम, कंप्यूटर में होने वाले वर्क को, कंप्यूटर के डेटा को, कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन को अच्छी तरीके से प्रोसेस करने में हमारी सहायता करता है और यूज़र को जल्द से जल्द उसको वो सूचना उसको मिल सके। जैसे कि, अ, माउस हुआ, कीबोर्ड हुआ, ये ऐसे, अ, इनपुट डिवाइस होते हैं जो कंप्यूटर में जब हम कोई वर्क करते हैं उसको बहुत जल्दी, बहुत अच्छे से, सिंपल तरीके से वो करवाते हैं। इनपुट डिवाइस डेटा को उस रूप से अनुवाद करता है जैसे मनुष्य को समझता है, कंप्यूटर के साथ काम कर सकता है। सबसे आम इसमें कीबोर्ड और माउस होते हैं। तो हम बात करते हैं कंप्यूटर की कार्य दक्षता। Take data as input, input के रूप में डेटा लेता है।
Store data instruction and its memory and use them when. इसकी मेमोरी में डाटा निर्देश संग्रहित करता है और आवश्यकता होने पर उसको यूज़ करता है। डेटा को संसाधित करता है, डेटा को प्रोसेस में लाता है, इंफॉर्मेशन के रूप में परिवर्तित करता है, आउटपुट निकालता है और ऐसे बहुत सारे काम हैं। ये हम टॉपिक यहाँ पॉइंट दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। ये डायग्राम भी बना हुआ है। डाटा को कलेक्ट करना, उसको इनपुट के थ्रू कंप्यूटर में लेना, फिर उसको प्रोसेस करता है, उसको फिर आउटपुट के रूप में इंफॉर्मेशन निकालता है जो यूज़र के लिए उपयोगी होता है। अब हम आते हैं central process unit CPU. CPU CPU क्या है? सीपीयू एक कंप्यूटर का मस्तिष्क है, जिसको हम कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। ये कंप्यूटर पे होने वाले सारे काम सीपीयू के थ्रू ही होते हैं। और जैसे कि सीपीयू में कुछ हार्डवेयर लगे रहते हैं, जैसे कि हार्ड डिस्क और भी कुछ ऐसी चीज़ होती हैं, रैम है, ये सब सीपीयू में होता है। तो कंप्यूटर में होने वाले जितने भी काम हैं, मोस्टली नब्बे परसेंट प्लस ये सब सीपीयू के थ्रू ही हो सकते हैं। सीपीयू अगर नहीं रहेगा तो कंप्यूटर हम नहीं चला सकते, इसीलिए इसको कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। इसमें कुछ पार्ट्स होते हैं सीपीयू के, जिससे पहला है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, जिसको हिंदी में अंकगणितीय तर्क इकाई कहते हैं, जिसमें इसमें ऐसे काम होते हैं जैसे कि जोड़ घटाने वाले काम होते हैं, कैलकुलेशन वाले ये सब काम होते हैं। ये सारे काम अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट के अंदर ही आते हैं। दूसरा हमारा control unit. Control unit control unit क्या है? कंप्यूटर घटकों को नियंत्रित और समन्वित करता है। कंप्यूटर में होने वाले प्रोग्राम फंक्शन उसको नियंत्रित करता है और उसके समय के अनुसार ये बताता है कि हमें ये कहाँ करना है, कैसे करना है, उसको निर्देश देना। ये हमारा कंट्रोल यूनिट में आता है। इसके कुछ पॉइंट दिए दे रखे हैं और ये आप उसको पढ़ सकते हैं। अगला आता है हमारा फ्लैश डिस्क। <clears throat> फ्लैश डिस्क यह एक छोटा सा चिप होता है जो कि सीपीयू में ही होता है, सीपीयू में लगा रहता है फ्लैश डिस्क। इस डिस्क का उपयोग, इस डिस्क शब्द का उपयोग किया जाता है क्योंकि डेटा तक पहुंच होती है। इसकी जो पहुंच होती है वो डेटा तक यू होती है पहुंच, जैसे कि हार्ड ड्राइव पर या कुछ और भी ऐसी चीज़ होती हैं जिसके थ्रू हम फ्लैश डिस्क, फ्लैश डिस्क में हम कोई काम नहीं करते, ये सीपीयू के अंदर रह के अपना काम करता है। अब हम आते हैं, ऊपर हमने इनपुट डिवाइस के विषय में चर्चा की थी, अब हम आते हैं आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस क्या है? आउटपुट डिवाइस कंप्यूटर हार्डवेयर उपकरणों का कोई टुकड़ा है। ये एक उसके कुछ पार्ट्स होते हैं।
जिसका उपयोग सूचना प्रसंस्करण प्रणाली द्वारा की, द्वारा किए गए डेटा प्रोसेसिंग के परिणामों को संप्रेषित करने के लिए किया जाता है, जैसे कि कंप्यूटर। इसको हम अगर आपको सरल भाषा में बताएँ तो आउटपुट डिवाइस वो है जब हम कंप्यूटर में कुछ डाटा इनपुट इनपुट डिवाइस के थ्रू देते हैं, कोई भी डाटा डालते हैं, तो जो इन्फॉर्मेशन हमें यूज़र के पढ़ने योग्य हो जाती है, यूज़र को उसकी मुताबिक उसको चीज़ जो मिल जाती है जिससे उसको कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है, वो आउटपुट आउटपुट डिवाइस कहलाता है, जिससे हमें मिल सके, यूज़र को मिल सके, पढ़ने वाले स्टूडेंटों को मिल सके। जैसे कि कंप्यूटर, हमने कोई मैटर, कोई डाटा, कुछ भी चीज़ हमने कलेक्ट किया, वो हमें किसी को भी समझ में नहीं आती अगर, तो कंप्यूटर क्या करता है, उसको एक्सेस करता है, उसको यूज़र के लिए उपयोगी बनाता है और उपयोगी बनाने के बाद उसको वो आ, देता है। तो ये सारे काम करता है कंप्यूटर। तो आउटपुट डिवाइस में हम कंप्यूटर का एक उदाहरण ले सकते हैं। अब हमारा आता है प्राथमिक मेमोरी। मेमोरी दो प्रकार की होती है, प्राथमिक और सेकेंडरी। पहले हम बात करेंगे प्राथमिक मेमोरी की। प्राथमिक मेमोरी में रैम और रोम दो चीज़ आती हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे रैम की, रैंडम एक्सेस मेमोरी। यह एक ऐसी मेमोरी कहलाती है जो आ, समय आ, के अनुसार उसको हम इसको एक्सेस कर सकते हैं, इसका प्रोसेसिंग बदल सकते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा आजकल के मोबाइल में भी आता है two G B RAM, three G B RAM, four G B RAM, six G B RAM, eight G B RAM. ये पूर्ण रूप से मेमोरी का काम नहीं करती है, हाँ, लेकिन कुछ आ, कुछ रूप में ये मेमोरी का काम करती है। इसमें हम आ, कुछ डाटा हम इसको स्टोर कर सकते हैं। मेमोरी का रैम का काम होता है प्रोसेसिंग को फास्ट करना, प्रोसेसिंग को अप टू डेट करना, ये रैम कहलाता है। अब हम आते हैं ROM, random access memory. Computer में होने वाले जितने भी डाटा को हम संग्रहित करते हैं वो हम रोम में करते हैं। इसमें सारा डा, डाटा या इंफॉर्मेशन हम यहीं कलेक्ट करते हैं। इसका लाइट जाने से, जैसे जब हम कोई डाटा इसमें डाल लेते हैं, सेव हो जाता है, उसके बाद अगर लाइट रहे ना रहे और पावर बंद हो जाती है तो डाटा हमारा वहाँ सेफ रहता है, सुरक्षित रहता है और वो डिलीट नहीं होता है, वो ख़त्म नहीं होता है। तो जो भी डाटा है वो रोम में स्थायी इसका स्टोरेज होता है। ये हमारा कहलाता है ROM, random read only memory. अब हम आते हैं सेकेंडरी डिवाइस पर। सेकेंडरी डिवाइस में क्या है, हार्ड ड्राइव। पहले हम पढ़ेंगे हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव क्या है? हार्ड ड्राइव एक ऐसा हार्डवेयर होता है सीपीयू में, जो ये सीपीयू में ही होता है। और सीपीयू में भी, सीपीयू में अगर हम डेस्कटॉप कंप्यूटर की बात करें उसमें, और लैपटॉप में तो वो रहता ही है हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव का मेन काम होता है कितना भी डाटा हो, कितना ज़्यादा मात्रा में डाटा हो, उस सारे उस सभी डाटा को स्टोर करने की क्षमता जो होती है वो हार्ड ड्राइव में होती है।
कंप्यूटर में और भी कुछ स्टोरेज जगह होती है, लेकिन ज़्यादा बड़ी मात्रा में हम वहाँ उसको सुरक्षित नहीं रख सकते। हार्ड ड्राइव में हम इसको इतना मात्रा में सुरक्षित कर सकते हैं कि ज़रूरत पड़ने पर यूज़र उसको कभी भी वहाँ से ले सकता है और इसमें डिलीट होने का, ख़त्म होने का जो चांस होता है वो बहुत कम होता है हार्ड ड्राइव में और जो भी डाटा रहता है वो बहुत सुरक्षित रहता है। अब हम बात करते हैं ऑप्टिकल डिस्क। ऑप्टिकल डिस्क क्या है? ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव एक डिस्क ड्राइव है जो ऑप्टिकल डिस्क से डेटा पढ़ने या लिखने की प्रक्रिया के हिस्से के रूप में लेज़र लाइट का उपयोग करता है। और कुछ ड्राइव केवल डिस्क से पढ़ सकते हैं, लेकिन हाल के ड्राइव आमतौर पर पाठक और रिकॉर्डर दोनों होते हैं, जिन्हें बर्नर या लेखक भी कहा जाता है। अब आते हैं हम सॉफ्टवेयर पर। दोस्तों, हमने, हम ऊपर चलते हैं, एक बार आपको दिखाते हैं। हमने ऊपर बात किया था हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों के बारे में। आप देख सकते हैं ऊपर यहाँ लिखा हुआ है कंप्यूटर कंपोनेंट, कंप्यूटर के घटक। तो इसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों शामिल थे। हार्डवेयर के बारे में हमने आपसे चर्चा कर दी। अब हम सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताते हैं सॉफ्टवेयर क्या है। सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर कंप्यूटर डेटा और निर्देशों को संगठित संग्रह के लिए एक सामान्य शब्द है, जिसे अक्सर दो प्रमुख श्रेणियों में बांटा जाता है, जिस एक सिस्टम सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर के बुनियादी गैर कार्य विशिष्ट कार्यों को प्रदान करती है, और दूसरा है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो उपयोगकर्ताओं द्वारा विशिष्ट कार्यों को पूरा करने के लिए उपयोग किया जाता है। सॉफ्टवेयर दो भागों में बांटा जाता है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सबसे पहले हम बात करेंगे सिस्टम सॉफ्टवेयर की। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या काम करता है? जब हम कंप्यूटर को ऑपरेट करते हैं, सिस्टम को ऑपरेट करते हैं, तो उस समय हमें हार्डवेयर के साथ-साथ उसको प्रोसेसिंग में लाने के लिए सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ती है। जितने भी सॉफ्टवेयर होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर, ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर और ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं जिसको जब हम कंप्यूटर को ओपन करते हैं तो हमें ज़रूरत पड़ती है। एक बार हम आपको पूर्ण रूप से इसको बताते हैं। सिस्टम सॉफ्टवेयर को नियंत्रित करते हैं, एकीकृत करने के लिए जिम्मेदार हैं और एक कंप्यूटर सिस्टम के व्यक्तिगत हार्डवेयर घटकों का प्रबंधन करना ताकि अन्य सॉफ्टवेयर और सिस्टम के उपयोगकर्ता इसे निम्न स्तर से संबंधित होने के बिना एक कार्यात्मक इकाई के रूप में देखें।
जैसे मेमोरी से डिस्क पर डेटा स्थानांतरण करना। इसको हम अगर सिंपल भाषा में आपको बताएँ तो सिस्टम सॉफ्टवेयर एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर भी होता है, जिसको जब हम कंप्यूटर को ऑपरेट करते हैं तो इसकी ज़रूरत पड़ती है हमें, वो हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर कहलाता है। प्रोसेसिंग करना इसका मूल रूप से काम होता है, प्रोसेसिंग करता है, ये सब सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर आते हैं। अब हमारा दूसरा है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या है? जब हम कंप्यूटर के अंदर कुछ काम करते हैं, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जिस पर हम काम करते हैं, तो उस पर नज़र रखना, उसको उसमें एप्लीकेशन को यूज़ करने में मदद करना, सिस्टम को सुचारू रूप से चलाना, निर्देश देना कि हमें कहाँ कैसे क्या काम करना है, ये सब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंडर आता है। और उसी के थ्रू हम कंप्यूटर के अंदर जो भी काम करते हैं उसी के अंडर ही कर सकते हैं। जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है और एक्सेल है और पेंट वगैरह हम यूज़ करते हैं, और भी कुछ एप्लीकेशन जो हम यूज़ करते हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के ही थ्रू यूज़ करते हैं। अभी हमारा आ गया comparison application software and system software. System software और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में अंतर ये दे रखा है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। अब हमारा आता है माप की इकाई। माप की इकाई क्या है? कंप्यूटर का डाटा भंडारण, भंडारण का मतलब होता है यहाँ स्टोर करना। कंप्यूटर डेटा भंडारण में उपयोग की जाने वाली मूल इकाई का थोड़ा बाइनरी अंक कहा जाता है। कंप्यूटर इन छोटे बिट्स का उपयोग करते हैं। माप की इकाई अगर हम आपको बताएँ तो ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप, जो हमें दिखाई नहीं देती हैं, लेकिन कंप्यूटर अपने अंदर उन्हीं के थ्रू ही काम करता है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है bit, kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte. Kilobyte जिसको शॉर्ट फॉर्म में केबी कहते हैं, इसमें 1024 बाइट्स रहते हैं और ये एमबी में लिखा हुआ है मेगाबाइट में 1024 किलोबाइट रहते हैं, जीबी में 1024 मेगाबाइट्स रहते हैं, टीबी में टेराबाइट में 1024 गीगाबाइट रहते हैं। यहाँ पूरा दे रखा है। ये बाइनरी नंबर सिस्टम कहलाता है, जिसका यूज़र का इसका कोई मतलब यूज़ में नहीं आता है। ये कंप्यूटर के लिए रहता है। कंप्यूटर के कुछ ये ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो अपने इसी के कंप्यूटर इसी के थ्रू ही काम करता है, इसी में ही सब कुछ लेता है, डेटा वगैरह सब इसी में ही लेता है। यहाँ साइज एग्जांपल का कुछ ऑप्शन दे रखे हैं, पॉइंट दे रखे हैं।
अब आता है स्पीड मेजरमेंट। स्पीड मेजरमेंट क्या है? केंद्रीय प्रसंस्करण इकाई की गति सीपीयू को हर्ट्ज द्वारा मापा जाता है, जो सीपीयू चक्र का प्रतिनिधित्व करता है। सीपीयू की गति को कंप्यूटर स्पीड के रूप में माना जाता है। ये भी यहाँ दे रखा है, जो सीपीयू होती है वो किस गति से काम करती है, किस गति से काम करना चाहिए, उसके बारे में सब डिटेल दे रखी है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। और इसके बाद आता है क्वेश्चन ऑफ प्रैक्टिस। ये हमारा इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर कंप्लीट हो गया। अभी हमारा कुछ टॉप चीज़ रह गया टॉपिक, अभी हम बताते हैं आपको। ये हमने आपको इसके बारे में पूरा बता दिया। इंट्रोडक्शन टू computer, computer क्या है, कंप्यूटर में आमतौर पर यही सब चीज़ें आती हैं। और इसके लिए हमने आपके लिए कुछ एक क्वेश्चन भी तैयार कर रखे हैं, अगर आप उसको पढ़ना चाहते हैं, उसका प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ क्वेश्चन दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। और अगर आपको इस पढ़ाए हुए इस टॉपिक में अगर कुछ डाउट होता है या कुछ पूछना चाहते हैं या इसकी आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे ईमेल पर आप अपना नाम और सब्जेक्ट और ये टॉपिक लिख के भेजेंगे तो हम आपको इसकी पीडीएफ भी उपलब्ध करा सकते हैं। ये कुछ क्वेश्चन है, अगर आप लोग लिखना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और हमारा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।